Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा। मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग इतिहास का पहला चैप्टर पढ़ चुके हैं। Class tenth social science Hindi medium वालों के लिए हम अब पूरा पूरा सीरीज एक तैयार किए हैं और एक ही वीडियो में पूरा आपको मिल जाएगा। अगर आप इतना पढ़ के चले जाएंगे तो आपको कुछ भी अलग से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इतना आपका बोर्ड में भी क्लियर हो जाएगा, साथ ही साथ स्कूल का जो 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 भी रहेगा वो भी, क्योंकि स्कूल में इससे भी बाहर नहीं पढ़ाएंगे और बोर्ड में इससे बाहर बिल्कुल हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आने वाला नहीं है। केवल हम उन्हीं पॉइंटों को इसमें कवर किए हैं जो कि आपके यूपी बोर्ड एग्जाम में, एमपी बोर्ड एग्जाम में, बिहार बोर्ड एग्जाम में, क्योंकि पूरा पूरा हम एनसीईआरटी पैटर्न पर ही आधारित आपको पढ़ा रहे हैं। और हर एक वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, जाके वहाँ पे वॉच कर लीजिएगा। बोर्ड एग्जाम देने से पहले आप पूरे पूरे वीडियो पढ़िएगा। केवल हर एक वीडियो आप देखेंगे पैंतीस से चालीस मिनट के हैं, अंदर ही हैं, बस इतना पढ़ लीजिए, उतने में आपका पूरा पूरा साइंस क्लियर हो जाएगा। मैंने आपका कक्षा दसवीं का पूरा साइंस में फिजिक्स ख़त्म कर दिया है, बायोलॉजी ख़त्म कर दिया है और केमिस्ट्री भी पूरा हमने आपका ख़त्म कर दिया है। अब साइंस के बाद हम इसके बारे में जानेंगे। सामाजिक विज्ञान के जितने भी चैप्टर हैं, इसमें चाहे आप हिस्ट्री की बात करेंगे, चाहे ज्योग्राफी की बात करेंगे, इकोनॉमिक्स की बात कर करेंगे, मतलब कि हर एक चैप्टर इसमें हम लोग धीरे धीरे पूरा कवर करके पढ़ लेंगे, ठीक है ना। तो टेंशन नहीं लेना है, बस आप अपने एग्ज़ाम की एक अच्छे से तैयारी कीजिए और कुछ आपको करने की ज़रूरत नहीं है। तो आज आपका जो क्लास टेंथ हिस्ट्री का जो सेकेंड चैप्टर है वो है भारत में राष्ट्रवाद। भारत में राष्ट्रवाद, अगर भारत में राष्ट्रवाद देखें तो यूरोप में आधुनिक राष्ट्रवाद के साथ ही राष्ट्र राज, राज्यों का उदय हुआ था। राष्ट्र राज्यों का क्या हुआ था? उदय हुआ था। तो भारत में भी कहीं ना कहीं राष्ट्रवाद का उदय हुआ था। जैसे कि जो अंग्रेज थे, अंग्रेज जब आए भारत पर कब्जा कर लिए तो इनके खिलाफ कहीं ना कहीं बहुत सारे मुहिम चलाए गए, जिसके कारण ये लोग छोड़ के भाग गए, आंदोलन चलाए गए थे। तो आपका जो चैप्टर है क्लास टेंथ का हिस्ट्री का सेकंड, वो है आपका भारत में राष्ट्रवाद। तो यूरोप में आधुनिक राष्ट्रवाद के साथ ही राष्ट्र राज्यों का उदय हुआ, यानी कि यूरोप में जो आधुनिक राष्ट्रवाद हुआ था उसके साथ ही क्या, किसका उदय हुआ था? राष्ट्र राज्यों का उदय हुआ था। अब ऑप्शनल में बन जाएगा कि चलिए बताइए कि यूरोप में आधुनिक राष्ट्रवाद के साथ किसका उदय हुआ था। चार ऑप्शन मिल जाएगा तो उसमें एक ऑप्शन रहेगा राष्ट्र राज्यों का उदय। पहला इसमें जो हेडिंग आती है वो आती है पहला विश्व युद्ध कब हुआ था और साथ ही साथ खिलाफत और असहयोग कौन कौन से आंदोलन चलाए गए थे। तो वर्ष 1919 के बाद के वर्षों में राष्ट्रीय आंदोलन नए इलाकों तक फैल गया, जिसमें नए सामाजिक समूह शामिल हो गए थे। यानी सर 1919 के बाद के वर्षों में राष्ट्रीय आंदोलन नए इलाकों तक फैला, यानी जहाँ तक नहीं फैला था वहाँ तक भी हमारा राष्ट्रीय आंदोलन क्या हुआ, फैल गया, जिसमें नए सामाजिक समूह और शामिल हो गए थे। प्रथम विश्व युद्ध ने एक नई आर्थिक और राजनीतिक स्थिति पैदा कर दी थी। और जब ये प्रथम विश्व युद्ध हुआ था तो इन्होंने एक नई आर्थिक और राजनीतिक स्थिति क्या क्या की थी, पैदा कर दी थी। युद्ध के नाम पर करों की वृद्धि कर दी गई कि युद्ध हुआ है और बहुत सारे पैसों का नुकसान हुआ है, सरकार के पास पैसे नहीं है, तो आपसे ढेर ढेर कर आपसे वसूले जाएंगे और उन्हीं करों का फिर उपयोग करते थे वो लोग। सीमा शुल्क बढ़ा दिया गया। अब ये सीमा शुल्क क्या है, जब एक राज्य से दूसरे राज्य में आप जाएंगे तो वहाँ पे सीमा शुल्क लगता है। गांव में सिपाहियों को जबरन भर्ती किया गया, यानी कि जो गांव में रहने वाले लोग थे उनको जबरन सिपाही में भर्ती कर लिया गया, जिसके कारण ग्रामीण इलाकों में अत्यधिक गुस्सा था। वर्ष 1918 से 1919 और 1920 से 1921 में देश के बहुत से हिस्सों में फसल खराब हो गई, जिसके कारण खाद्य पदार्थों की भारी क्या रही, अभाव पैदा हुआ। लोगों को उम्मीद थी कि युद्ध खत्म होने के बाद उनकी मुसीबतें खत्म हो जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं रहा। इसीलिए खिलाफत उनके प्रति जाग उठी और असहयोग आंदोलनों जैसा का क्या हुआ, वहाँ पे आंदोलन हुआ। और क्या अब है यहाँ पे सत्याग्रह पर विचार। सत्याग्रह पर विचार तो महात्मा गांधी जी जनवरी सन दो हज़ार सॉरी उन्नीस सौ पंद्रह में दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे। तब उन्होंने जब भैया हमारे गांधी जी थे ये जब लौटे बा भारत अपने, तो इन्होंने क्या किया कि सत्याग्रह पर विचार किया। कैसे विचार किया देखते हैं। दक्षिण अफ्रीका में उन्होंने सत्याग्रह आंदोलन की शुरुआत की थी। तो सबसे पहले अगर देखें तो किधर की थी, तो दक्षिण अफ्रीका में उन्होंने सत्याग्रह की क्या की, सत्याग्रह जो आंदोलन है उसका शुरुआत की थी। किसने किए थे? महात्मा गांधी जी ने। इस सत्याग्रह के हथियार से उन्होंने दक्षिण अफ्रीका की नस्ल भेदी सरकार को सफलतापूर्वक लोहा लिया था।
नस्ल भेदी सरकार ये होती है, देखते हैं गोरे काले में, हाँ आप गोरे हैं और आप काले हैं, ऐसी कुछ सरकारें होती हैं जो कि नस्ल भेदी होती हैं। और इनसे जो सफलतापूर्वक लोहा लिया था, किसने लिया था? महात्मा गांधी जी ने। और किसका सहारा लेकर? सत्याग्रह का सहारा लेकर। भारत आने के बाद गांधी जी ने कई स्थानों पर सत्याग्रह आंदोलन चलाया था। वर्ष 1916 में उन्होंने बिहार के चंपारण इलाके का दौरा किया और दमनकारी बागान व्यवस्था के खिलाफ किसानों को संघर्ष के लिए क्या किया? प्रेरित भी किया। वर्ष 1917 में इन्हों यानी गांधी जी ने या फिर इन्होंने गुजरात के खेड़ा जिले के किसानों की मदद के लिए सत्याग्रह का क्या किया था? आयोजन किया था। फिर वर्ष 1918 में महात्मा गांधी जी ने सूती कपड़ा कारखानों के मजदूरों के बीच सत्याग्रह आंदोलन चलाने के लिए अहमदाबाद जा पहुँचे। अब पहुँच एक एक्ट लगा, वो क्या लगा? रॉलेट एक्ट लगा। अब यह रॉलेट एक्ट क्या था? तो सत्याग्रह कामयाबी से उत्साहित होकर गांधी जी ने वर्ष 1919 में प्रस्तावित रॉलेट एक्ट के खिलाफ एक राष्ट्रव्यापी सत्याग्रह आंदोलन चलाने का क्या लिया? फैसला लिया। पहले तो उन्होंने सत्याग्रह चलाया, सत्याग्रह आंदोलन चलाया। उसके बाद जो गांधी जी ने क्या किया कि रॉलेट एक्ट को समाप्त करने के लिए, इसको समाप्त करने के लिए पुनः सत्याग्रह आंदोलन की आंदोलन चलाने क्या किया? फैसला किया। और कब? 1919 में। भारतीय सदस्यों के भारी विरोध के बावजूद इस कानून को इंपीरियल लेजिस लेजिस्लेटिव काउंसिल ने पारित कर दिया। यानी कि भारत के जो सदस्य, जो भारत के सदस्य थे, जैसे गांधी जी लोग, इन्होंने बहुत ही विरोध किया कि रॉलेट एक्ट पास नहीं होना चाहिए, लेकिन उन्होंने क्या किया कि इसको पास कर दिया। इस कानून के जरिए सरकार ने राजनीतिक गतिविधियों को कुचलने का अधिकार दे दिया। यानी कि इसमें अच्छा रॉलेट एक्ट होता क्या था? तो रॉलेट एक्ट ऐसा होता था कि इसमें किसी को भी, किसी को भी शक के दायरे में लेकर उसको उठाया जा सकता है और उठाकर उसको जेल में बंद किया जा सकता है। यह था रॉलेट एक्ट। बात समझे? अगर आपके ऊपर शक है कि आपने उनकी चोरी की है तो आप उठाएंगे और सीधा जेल में ले जाके बंद कर देंगे। भयभीत अंग्रेजों ने राष्ट्रवादियों का दमन शुरू कर दिया। जब रॉलेट एक्ट पास हुआ तो तेरह अप्रैल को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, जिसके, जिससे पूरे भारत को हिलाकर रख दिया। और तेरह अप्रैल को क्या हुआ था? जलियांवाला बाग का हत्याकांड भी हुआ था, जिससे हड़तालें होने लगी, हिंसा होने लगी। यह देख गांधी जी ने आंदोलन को क्या किया था, वापस ले लिया था। रॉलेट एक्ट बहुत बड़ा आंदोलन था, लेकिन मुख्य रूप से शहरों तक ही सीमित था। गांधी जी पूरे भारत में और भी जनाधार वाला आंदोलन चलाना चाहते थे, लेकिन वे जानते थे कि हिंदू मुस्ल हिंदू मुसलमानों को एक दूसरे के नज़दीक लाए बिना कोई आंदोलन नहीं चला जा सकता। वर्ष 1920 में कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में महात्मा गांधी जी ने भी दूसरे नेताओं को इस बात पर राजी कर लिया कि खिलाफत आंदोलन के समर्थन और स्वराज के लिए एक असहयोग आंदोलन की शुरुआत की जाए। अब अभी तक तो सत्याग्रह आंदोलन था, लेकिन अब क्या किए कि असहयोग आंदोलन चलाना शुरू किया। किसने? पहले विचार कर रहे थे इन्होंने। अब हम लोग देखेंगे आखिरकार असहयोग आंदोलन ही गांधी जी ने क्यों चुना, क्या उनका सत्याग्रह से काम नहीं हुआ? तो चल देखते हैं। तो असहयोग गांधी जी की एक विचारधारा थी। जो असहयोग थी वो क्या थी? गांधी जी की एक विचारधारा थी। गांधी जी का मानना था कि भारत में ब्रिटिश शासन भारतीयों के सहयोग से बना है और उन्हीं के सहयोग से चल रहा है। अगर भारत के लोग अपना सहयोग वापस ले लें तो साल भर के अंदर ब्रिटिश शासन खत्म हो जाएगा और भारत में स्वराज की स्थापना हो जाएगी। आखिरकार असहयोग आंदोलन क्यों चलाया? क्योंकि माइंड में आता है तो असहयोग का मतलब है कि जो आप सहयोग दिए हैं उसको आप सहयोग देना बंद कर देंगे तो जाहिर सी बात है असहयोग हो जाएगा। और गांधी जी ने यह सोचा कि जो भारत में ब्रिटिश शासन चल रही है वो भारत के जो नागरिक हैं, भारत के जो राजा महाराजा हैं, उनके सहयोग से ही चल रहा है। अगर भारत के लोग उनको सहयोग देना बंद कर दे तो जाहिर सी बात है उनका सब कुछ बंद हो जाएगा, और यही वो सोच रहे थे। अब आंदोलन के भीतर अलग-अलग धाराएं भी थी, जैसे कि जनवरी 1921 में असहयोग खिलाफत आंदोलन की शुरुआत हुई। तो सबसे पहले खिलाफत आंदोलन की, असहयोग खिलाफत आंदोलन की कब शुरुआत हुई? तो याद रखना जनवरी 1921 में। इस आंदोलन में अनेक सामाजिक समूहों ने हिस्सा लिया, लेकिन सबकी अपनी अपनी अलग-अलग, सबकी अपनी अलग-अलग क्या थी, महत्वाकांक्षाएं थी। उनके लिए आंदोलन का अर्थ भी क्या था, अलग-अलग था।
इस आंदोलन में अनेक सामाजिक समूहों ने हिस्सा लिया, लेकिन सबकी अपनी अपनी लेकिन सबकी अपनी अलग अलग क्या थी, महत्वाकांक्षाएं थी और उनके लिए आंदोलन का अर्थ भी क्या था, अलग अलग था। अब है शहरों में आंदोलन। तो आंदोलन की शुरुआत शहरी मध्य मार्ग के द्वारा हुई। हजारों विद्यार्थियों ने स्कूल कॉलेज को छोड़ दिए, हेडमास्टरों और शिक्षकों ने इस्तीफे सौंप दिए और वहीं पे वकील जो थे, तो वकील ने क्या किया कि अपनी वकीलगिरी बंद कर दी, यानी वकीलों ने कोर्ट जाना छोड़ दिया। आर्थिक मोर्चे पर इनका असर और ज़्यादा दिखने लगा। और वहीं पे देखें तो जो विदेशी सामान थी, जो विदेशी सामान थे उनका बहिष्कार शुरू कर दिया। शराब की दुकानों की पिकेटिंग की गई और विदेशी कपड़ों की होली जलाई गई। लोग भारतीय कपड़े पहनने लगे और भारतीय कपड़ा मिलों और हथकरघों का उत्पादन भी बढ़ने लगा। ठीक है, कुछ समय पश्चात आंदोलन धीमा पड़ने लगा। आंदोलन की कामयाबी के लिए वैकल्पिक भारतीय संस्थानों की स्थापना आवश्यक थी। अब लेकिन वैकल्पिक व्यवस्था की प्रक्रिया बहुत क्या थी, धीमी थी। इन कारणों के चलते दोबारा विद्यार्थी और शिक्षक स्कूलों में लौटने लगे और वकील दोबारा सरकारी अदालतों में क्या लगे, जाने लगे। अब ग्रामीण इलाकों में विद्रोह, तो शहरों से होता हुआ यह आंदोलन यानी जो असहयोग आंदोलन है यह कहाँ तक पहुँचा, गांव तक फैल गया, पहुँच गया। युद्ध के बाद देश के विभिन्न भागों में चले किसानों व आदिवासियों के संघर्ष भी इस आंदोलन से जुड़ गए। यानी कि अब क्या हुआ कि जो किसान थे, गांव के किसान थे और जो आदिवासी थे वो भी अब असहयोग आंदोलन से जुड़ना क्या किया, प्रारंभ कर दिया। अवध में सन्यासी बाबा रामचंद्र किसानों का नेतृत्व कर रहे थे, जो पहले फिजी में गिरमिटिया मजदूर के तौर पर काम कर चुके थे। उनका आंदोलन तालुकेदारों और जमींदारों के खिलाफ था, जो किसानों से भारी रकम लगान और तरह तरह के कर वसूलते थे। किसानों को बेगार करनी पड़ती थी।
अब है तालुकदारों और व्यापारियों पर हमले। तो वर्ष 1921 में तालुकदारों और व्यापारियों के मकान पर हमले होने लगे, बाजारों में लूटपाट होने लगी। बहुत से स्थानीय नेता किसानों को समझा रहे थे कि गांधी जी ने ऐलान कर दिया कि अब कोई लगान नहीं भरेगा और जमीन गरीबों में बांट दी जाएगी। गांधी जी का नाम लेकर लोग अपनी सारी कार्यवाही और आकांक्षाओं को सही ठहरा रहे थे। अब गुडेम पहाड़ियों में फैला गुरिल्ला आंदोलन। तो गुडेम पहाड़ियों में फैला गुरिल्ला आंदोलन ये क्या है? तो आंध्र प्रदेश के गुडेम पहाड़ियों में 1920 के दशक की शुरुआत में एक उग्र गुरिल्ला आंदोलन फैला। इसमें क्या था? तो इसमें ये था कि अंग्रेजी सरकार ने बड़े-बड़े जंगलों में लोगों के दाखिल होने पर पाबंदी लगा दी थी। इसके लिए गुरिल्ला आंदोलन चालू हुआ। लोग इन जंगलों में न तो मवेशियों को चरा सकते थे, न ही लकड़ी और फल पा सकते थे। लोगों ने अल्लूरी सीताराम राजू के नेतृत्व में बगावत कर दिया। अब है बागानों में स्वराज। ये बागानों में स्वराज क्या है? तो महात्मा गांधी के विचारों और स्वराज की अवधारणा को मजदूरों ने अपने ढंग से समझा और उसे क्रियान्वित किया। अठारह सौ उनसठ ईस्वी के इंग्लैंड इमिग्रेशन एक्ट के तहत बागानों में काम करने वाले मजदूरों को बिना इजाज़त बागान से बाहर जाने की आज़ादी नहीं थी। जब असहयोग आंदोलन के बारे में मजदूरों को पता चला तो वो भी इस आंदोलन से जुड़ गए और अपने अधिकारियों की अवहेलना करने लगे और बागान छोड़ दिया। बागान मजदूरों का ये आंदोलन ज़्यादा सफल नहीं हो पाया था। अब है सविनय अवज्ञा आंदोलन। अब भैया सविनय अवज्ञा आंदोलन चला, पहले तो क्या चला था? पहले सत्याग्रह, फिर असहयोग आंदोलन, अब आया सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो महात्मा गांधी ने फरवरी 1922 में असहयोग आंदोलन वापस लेने का क्या किया था? फैसला किया, क्योंकि उन्हें लगा लग रहा था कि आंदोलन हिंसक होता जा रहा है, इसलिए उन्होंने क्या किया? असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया। अब सविनय अवज्ञा आंदोलन लेंगे। देखिए कब लेते हैं, देख, देखते हैं इसमें। ब्रिटेन की नई गोरी सरकार ने सर जॉन साइमन के नेतृत्व में एक वैधानिक आयोग का गठन कर दिया, जिसका काम भारत में संवैधानिक व्यवस्था की कार्यशैली का अध्ययन करना था। लेकिन इस आयोग में एक भी भारतीय सदस्य नहीं था। पूरे पूरे कौन थे? अंग्रेजी थे, यानी कि अंग्रेज लोग के थे।
वर्ष 1926 में जब साइमन कमीशन भारत आया तो उसका जमकर विरोध हुआ और मुस्लिम लीग सहित सभी पार्टियों ने इसमें हिस्सा लिया। विरोध को शांत करने के लिए लॉर्ड इरविन ने अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस में भारत के लिए डोमिनियन स्टेट्स का ऐलान कर दिया। उन्नीस सौ उनतीस में जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज्य की मांग की गई। 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता दिवस के रूप में इस दिन को मनाया जाने लगा। अब है नमक और सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो देश को फिर से एक साथ खड़ा करने के लिए महात्मा गांधी जी, महात्मा गांधी को नमक एक शक्तिशाली प्रतीक दिखाई दिया और फिर 31 जनवरी 1930 को उन्होंने वायसराय इरविन से मांगों का उल्लेख किया और इसका उद्देश्य सभी वर्गों को एक साथ जोड़ना था। इनमें सबसे महत्वपूर्ण मांग नमक कर को, नमक पर जो कर लगता था उसको खत्म करना था। गांधी जी ने नमक यात्रा शुरू कर दी और 6 अप्रैल को वे दांडी पहुंचे और नमक बनाकर नमक कानून को या नमक कानून का उल्लंघन किया या फिर नमक कानून को तोड़ा। ठीक है, और यहीं से सविनय अवज्ञा की क्या हुई थी, शुरुआत हुई, जो सविनय अवज्ञा आंदोलन थी शुरुआत हुई थी। अब है आता है सविनय अवज्ञा आंदोलन का प्रारंभ। तो इस आंदोलन में लोग न केवल अंग्रेजों से असहयोग कर रहे थे बल्कि औपनिवेशिक कानून का भी उल्लंघन कर रहे थे। देश के अलग-अलग भागों में हजारों लोग सड़कों पर उतर आए और नमक कानून का क्या किया, उल्लंघन किया। इस आंदोलन से अंग्रेजी सरकार बौखला गई। बहुत सारे स्थानों पर हिंसक टकराव होने लगे। महात्मा गांधी को भी गिरफ्तार कर लिया गया और धीरे-धीरे असहयोग आंदोलन की तरह यह आंदोलन हिंसक रूप धारण कर लिया। महात्मा गांधी ने फिर एक बार आंदोलन वापस ले लिया और 5 मार्च 1931 को उन्होंने इरविन के साथ समझौते पर दस्तखत कर दिया और इसके बाद और इसके द्वारा गांधी ने दूसरे गोलमेज सम्मेलन में हिस्सा लेने की हामी भरी। गोलमेज सम्मेलन सफल नहीं रहा। महात्मा गांधी जी ने दोबारा सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की। अब इन्होंने क्या किया, फिर सविनय अवज्ञा आंदोलन क्या किया, शुरुआत कर दिया। अब लोगों ने आंदोलन को कैसे किया देखते हैं इसके लिए।
तीन उद्योगपति, सॉरी तीन नहीं, उद्योगपति, किसान या मजदूर सभी वर्ग के लोग अंग्रेजी जुल्म जुल्म का शिकार थे। गरीब किसान केवल लगान में कमी नहीं चाहता था, बल्कि पट्टेदारी किराया भी माफ करवाना चाहता था। इस आंदोलन के दौरान मजदूरों ने भी इस आंदोलन में जमकर हिस्सा लिया था। हजारों औरतें सड़क पर उतर आईं और आंदोलन का हिस्सा बनी। औरतों ने नमक बनाया, विदेशी कपड़ों व शराब की दुकानों की पिकेटिंग की, वे जेल भी गई। किसने? औरतें ने। क्या किया? सबको जला डाला जो भी अंग्रेजी सामान थे, और इसके लिए उनको जेल भी जाना पड़ा था। गांधी जी का मानना था कि औरतों का असली कर्तव्य घर चलाना, चूल्हा चौका संभालना इत्यादि था और उनको इस आंदोलन में उतरना उतरना नहीं चाहिए। अब सविनय अवज्ञा आंदोलन कुछ कुछ सीमाएं थी। क्या थी? एक अदूतों का समूह था जिन्हें गांधी जी ने हरिजन नाम दिया था। महात्मा गांधी ने यह ऐलान किया कि छुआछूत को खत्म किए बिना सौ सौ साल तक भी स्वराज की स्थापना नहीं होगी, जब तक आप छुआछूत को खत्म नहीं करेंगे। बहुत से समुदाय और समूह इस आंदोलन से अपने आप को जोड़ नहीं पाए थे, क्योंकि यहाँ पे छुआछूत की बात आ गई थी और बहुत से ऐसे लोग थे जो कि छुआछूत मानते थे, इसलिए वो इसमें नहीं जुड़ पाए। अब आया सामूहिक अकेल सामूहिक अपनेपन का भाव। जब लोगों को यह महसूस होना होने लगा कि वे एक ही राष्ट्र के अंग हैं, एकता की ओर में बंधने लगे। अब राष्ट्रवाद की भावना उत्पन्न होने लगी लोगों में और इससे जुड़ना शुरू कर दिया। इसके अलावा बहुत सारी सांस्कृतिक क्रियाएं, सामाजिक परिवेश, इतिहास व साहित्य, देशभक्ति गीतों ने सामूहिक अपनेपन को विकसित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। गानों के जरिए देखते हैं ना, बहुत सारे ऐसे गाने बनाए गए हैं जो कि जब आप सुनते हैं तो भारत के प्रति आपका उत्साह और ज़्यादा बढ़ जाता है सेवा करने की। राष्ट्रवाद की भावना पैदा करने में इतिहास की पुनर्व्याख्या ने भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अब इससे क्या क्या निष्कर्ष निकलता है? तो निष्कर्ष ये निकलता है कि भारतीय समूहों व वर्गों में राष्ट्रवाद की भावना जन्म हो चुकी थी। लोगों का आक्रोश अंग्रेज सरकार के खिलाफ बढ़ चुका था और आज़ादी का अर्थ हर वर्ग और समूह के लिए अलग अलग था। तो यहाँ पे मेरे प्यारे बच्चों, जो आपका पहला चैप्टर है कक्षा दसवीं, सॉरी दूसरा जो चैप्टर है, पहला चैप्टर मैंने पढ़ा दिया, दूसरा जो चैप्टर है इतिहास का यानी सोशल साइंस का फर्स्ट सेकंड चैप्टर भारत में राष्ट्रवाद का उदय, ये यहाँ पे खत्म होता है। कहीं से दिक्कत आ रही है तो जो भी पॉइंट ना समझ आए उसको आप लोग कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है। आशा करते हैं आपको अच्छे समझ आएगा। हर एक वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, जाके वहाँ से वॉच करके अच्छे से पढ़ सकते हैं। ऐसी वीडियो चाहते हैं तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें। और ये क्लास 10th हिस्ट्री का चैप्टर 2 है, हिंदी मीडियम मीडियम वालों के लिए कंप्लीट पूरा NCERT पर आधारित, NCERT पर ही आधारित बनाया गया है, ठीक है।